हेलो एवरीवन यार, welcome back to my channel Fast Padhai. और यार आपको जैसे पता है हम कर रहे थे कन्वर्जन्स और ये उसका part 2 है, ठीक। और इसमें हम करने वाले हैं अल्कोहल चैप्टर। बेसिकली इसमें मैं आपको बता देता हूं हम क्या करते हैं। हम कोई भी एक चैप्टर पे करते हैं जैसे अल्कोहल और उसके सारे प्रेपरेशंस और सारे केमिकल रिएक्शंस एक वन रन में ट्राई करते हैं कि समझ जाए या याद हो जाए। इससे आपको दो फायदा होता है, एक आपको कन्वर्जन्स थोड़ा सा जल्दी समझ में आने लगता है, फर्स्ट थिंग जो हमारा मेन टारगेट है, एंड सेकंड आपका पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज भी हो जाता है, ठीक है क्या। इससे पहले मैंने हेलो एल्केन का पढ़ाया था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होगा, आप देख सकते हो। और अब हम करेंगे क्या, अल्कोहल। तो मैं ट्राई करूंगा कि आपको ज्यादा से ज्यादा और जल्दी से जल्दी समझ में आए। तो यार चलो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यार अल्कोहल का सबसे पहले ये देख लेते हैं कि प्रिपरेशन किस किस चीजों से हो सकता है। तो सबसे पहले आपका यहाँ पे जो प्रिपरेशन है वो हेलो एल्केन से हो सकता है। हेलो एल्केन यहाँ पे दिया हुआ है, हेलो एल्केन एल्कीन से यानी कि हाइड्रोकार्बन से हो सकता है, एल्डिहाइड, कार्बोक्सिलिक एसिड और कीटोन से भी होता है, मैं अभी बताऊंगा रिडक्शन करके, एस्टर से एंड लास्ट में अमीन से। अच्छा एक चीज और, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से भी प्रिपरेशन होता है, तो उसको मैंने यहाँ पे नहीं रखा है because Grignard reagent के लगभग सारे प्रिपरेशन में पार्ट लेता है, प्लस वो सारे बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस भी उससे हो जाते हैं। तो मैं सोच रहा हूँ उसका एक नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा, ठीक है क्या। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखो हेलो एल्केन लेंगे RX, X की जगह आप क्या ले सकते हो, ब्रोमीन ले सकते हो, क्लोरीन ले सकते हो या आयोडीन। तो RX plus KOH लेंगे, इन the presence of क्या कर देंगे हम यहाँ पे हीट कर देंगे, तो ये आपको क्या देगा, यहां से ये ब्रेक होगा और ये आपको प्रोडक्ट में यहाँ पे लिख देता हूं ROH देगा प्लस KX, ठीक है क्या। यानी कि अल्कोहल मिल गया आपको, क्या मिल गया, ROH plus KX, ठीक। यहाँ पे आप पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या फिर सिल्वर AgOH भी ले सकते हैं और X की जगह ब्रोमीन, क्लोरीन, आयोडीन, कोई भी आप हेलोजन पिक कर सकते हैं। तो ये था यार सिंपल सा रिएक्शन। नेक्स्ट आते हैं हाइड्रोकार्बन्स पे। हाइड्रोकार्बन्स पे सबसे पहले क्या एल्कीन से ही होता है। तो एल्कीन्स पे यहाँ पे जो सबसे पहले है ये है आपका H2SO4। यहाँ पे हम क्या लेंगे, कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 pick करते हैं यहाँ पे। अच्छा ये रिएक्शन थोड़ा ध्यान से देखना, यहाँ पे जो चीज होगी वो क्या होगी, मार्कोनिक ऑफ एडिशन होगा। तो चलो देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, यहाँ पे क्या होता है कि सपोज मैंने लिया R, ये CH double bond CH2 plus H2SO4 को फिलहाल के लिए हम इसको HOSO2OH लिख लेते हैं। क्या वही बात हो जाएगी क्या, H2SO4 है, SO2 HOSO2OH लिख लेते हैं। इससे फायदा क्या, जैसे यहां से ये बॉन्ड ब्रेक होगा, इसका एक यहां पे और एक यहां पे बॉन्ड खाली हो जाएगा, क्योंकि मैंने कहा मार्कोनिक ऑफ एडिशन, और मार्कोनिक ऑफ एडिशन में क्या होता है, हाइड्रोजन वहां पे जुड़ता है, ये ऐसे ब्रेक होगा, हाइड्रोजन वहां पे जुड़ता है जहां पे ज्यादा हाइड्रोजन हो, यानी कि यहां पे, और बाकी जो कंपाउंड है वो वहां जुड़ेगा जहां पे कम हाइड्रोजन हो, तो OSO2OH, ठीक है, क्या याद हो गया, OSO2 यहां पे आया। फिर इसके बाद हम इसका रिएक्शन H2O के साथ या H3O plus reaction का, सॉरी H2O के साथ, यानी कि वाटर का बॉयल कंडीशन में, यानी कि बॉयल करके करते हैं, तो ये बन जाता है RCHOH CH2, sorry CH3, ठीक है क्या। तो ये देखना क्या बना, यहां पे क्या हुआ एक बार और मैं बता देता हूं, R बना, CH बना, OH और CH3, ठीक। यहां तक समझ में आया क्या? ये इस रिएक्शन को हम हाइड्रेशन रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है क्या, हाइड्रेशन। मैं ग्रीन से कोशिश करूंगा जितने, हाइड्रेशन मतलब क्या, एडिशन ऑफ वाटर। तो हमने क्या किया, कंसंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिया, सल्फ्यूरिक एसिड लिया, उसके बाद हमने क्या किया कि RCHOSO2OH को, मतलब मार्कोनिक ऑफ एडिशन से हाइड्रोजन इधर और बाकी जो बचा हुआ यहाँ पे कर लिया, उसके बाद वाटर के साथ डायरेक्टली आपका क्या बन गया, अल्कोहल। यहाँ पे एक चीज और ध्यान रखेंगे, ये आपको या तो अगर रिएक्शन है, अगर आपको दिखाना है तो पूरा बनाइए, नहीं तो आप डायरेक्टली प्रोडक्ट बना दीजिएगा और बीच में H2SO4 plus water लिख लीजिएगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास, H2O और बॉयल, ठीक। कोई डाउट वाली बात है क्या? इस रिएक्शन को हम हाइड्रेशन रिएक्शन बोलते हैं, मैंने ऊपर लिख दिया। नेक्स्ट रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जिसमें हमने क्या लिया, एल्कीन और बोरेन लिया है, ठीक है क्या। अब इस रिएक्शन को हम बोलते हैं हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन। इसमें बेसिकली पहले डायबोरेन लिया जाता है, B2H6 लिया जाता है, उसको हम बोरेन यानी कि BH3 में कन्वर्ट करते हैं। अच्छा, एक बात नोट करेंगे, अल्कोहल में हाइड्रोकार्बन से अल्कोहल बनता है, यानी कि एल्कीन से, और दो तरीके से, एक H2SO4, तब वहां पे मार्कोनिक ऑफ एडिशन होता है, और अगर BH3 लगा देंगे तो एंटी मार्कोनिक ऑफ रिएक्शन होता है। तो कैसे होगा रिएक्शन, एक बार देख लेते हैं। मान लेते हैं मैंने यहाँ पे लिया CH3 CH2, थोड़ी जगह की इशू होगी तो देख लीजिएगा, CH2 plus HBH2, मैं BH3 को मैंने HBH2 लिखा, ये यहां से ब्रेक हुआ, यहाँ पे ये बॉन्ड ब्रेक हुआ। अब क्या हो रहा था, हाइड्रोजन पहले बाहर लगता है, एंटी मार्कोनिक ऑफ में जहां कम होता है वहां लगा, यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा BH2। यहां तक कोई डाउट नहीं, ये ब्रेक हुआ, यहाँ पे आ गया। अब ये रिएक्शन यहाँ खत्म नहीं होता है, फिर आप इसी को एज अ यूज करते हैं रिएक्टेंट, इसमें आप दोबारा जोड़ते हैं यही CH3, यानी कि ये जो आपने लिया हुआ है CH double bond CH2, ठीक। तो ये क्या होता है, जब ये आपने ज्वाइन किया तो यहां से फिर एक हाइड्रोजन हटता है और ये पूरा, समझना बात को, एक बार और ये रिएक्ट होता है और ये होल ट्वाइस B बन जाता है, BH बन जाता है, ठीक। फिर आप इसका दोबारा इसी प्रोडक्ट के साथ रिएक्शन कराते हो और ये बन जाता है 3B। फिर लास्ट में इसका H2O2 के साथ रिएक्शन होता है और यहाँ पे H2O2 के साथ 3H2O2 के साथ रिएक्शन होता है और यहाँ पे आपको ये मिल जाता है CH3 CH2 CH2OH3। बात समझना, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में क्या हो रहा है, बेसिकली ऑक्सीडेशन है तो ऑक्सीजन जुड़ेगा, RCH double bond CH2 BH3 यानी कि BH3 यानी कि बोरेन के साथ रिएक्शन हो रहा है। तो इसमें क्या होगा, जो आपका सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा, एंटी मार्कोनिक ऑफ रिएक्शन होगा, यहाँ पे हाइड्रोजन वहां जुड़ेगा जहाँ पे कम है और जो बाकी BH2 बचा वहां ज्यादा हाइड्रोजन है वहां जुड़ेगा, तो वो यहाँ पे जुड़ा, यहाँ पे हाइड्रोजन और यहाँ BH2। फिर ये रिएक्शन इसके साथ दोबारा करेगा तो यहाँ पे 2BH लगेगा, फिर एक और बार रिएक्शन करेगा तो 3 और B बचा बोरेन, और उसके बाद 3, क्योंकि 3 वैलेंसी होती है बोरेन की, ठीक है क्या, तो 3 हुआ। उसके बाद फिर ये H2O2 के साथ रिएक्ट करके CH3 CH2 CH2OH as a product दे देगा। आपको प्रोडक्ट याद करना है, डायरेक्टली ROH नहीं बन रहा है हर जगह, यहाँ पे RCHOH CH3 बनेगा, ROH भी बना सकते हैं, उसके हिसाब से आपको रिएक्टेंट लेना पड़ेगा, ठीक है क्या। I hope समझ में आया हूं। थोड़ा सा यार ये इनके रिएक्शंस थोड़े लंबे हैं तो जितना हो पा रहा है पॉसिबल मैं बता दे रहा हूं आपको, ठीक है। अच्छा, इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, ये तो आप लोग को भी पता होगा, ठीक। यहाँ पे होता क्या है बेसिकली, ये बार बार ज्वाइन होता है और लास्ट में H2O2 के साथ रिएक्शन हो जाता है। अब नेक्स्ट आता है कार्बोनिल कंपाउंड, जिसमें भी C double bond O लगा होता है, वो सारे आपके कार्बोनिल कंपाउंड्स होते हैं। जो भी कार्बोनिल कंपाउंड है उसके साथ रिडक्शन होता है और आपको अल्कोहल मिल जाता है, ठीक, अल्कोहल मिल जाता है। चलो आगे देखते हैं RCHO, ठीक। RCHO की बात करें, ये एल्डिहाइड है, ये रिडक्शन कराता है, तो ये किस किस के साथ रिडक्शन हो सकता है, यहाँ पे लग सकता है हाइड्रोजन और Ni निकल, और LiAlH4, ये आपको पता होगा ये रिड्यूसिंग एजेंट्स है, LiAlH4 या फिर NaBH4 या फिर आपके पास NaC2H5OH। ये सब जब आपके साथ RCHO के साथ रिएक्ट करते हैं तो ये बन जाता है RCHOH।
और CH2OH, ठीक। तो ये RCH होता है, यहाँ पे आपके पास क्या बन गया RCH2OH। Reduction हुआ, ऑब्वियसली बात है हाइड्रोजन का एडिशन हुआ है तो क्या हो बोलेंगे इसको हम, रिडक्शन। तो यहाँ पे क्या हुआ, रिडक्शन हुआ एल्डिहाइड का। अब मान लो कीटोन दिया है, कीटोन ऐसे कैसे, जैसे C double bond O R dash दिया है, ठीक। अब जब ये रिडक्शन करेगा तो ये क्या बना देगा, R R dash CHOH, ठीक है। क्या हाइड्रोजन ऐड हो रहा है तो ऑब्वियसली क्या बोलेंगे हम इसे, हाइड्रोजन सॉरी रिडक्शन, ठीक। यहाँ पे क्या था कीटोन, अच्छा सेम रिएजेंट्स यूज करेंगे कीटोन में भी और आपका एल्डिहाइड में भी, ठीक, कोई डाउट नहीं। COH की कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन में यूज होगा LiAlH4, ठीक, B2 या फिर B2H6 ether या फिर H3O+, यानी कि हाइड्रोजन। तो RCOH जब रिएक्ट करेगा तब आपको क्या दे देगा, अल्कोहल, ठीक। नेक्स्ट बात करेंगे अगर हम, तो नेक्स्ट है RC double bond O single bond O R dash, ये क्या है आपके पास एस्टर, are dash या आर जो भी आप लोगे, तो यहाँ पे LiAlH4 या फिर H3O+, ठीक। अच्छा ये Na हो गया, सॉरी NaBH4, LiAlH4 H3O+। अच्छा यहाँ एक बात याद रखेंगे कि RCO एक अल्कोहल नहीं बनेगा, यहाँ पे क्या है आपके पास दो बन जाएंगे, यहाँ मैं मिटा के बता देता हूँ, RCH2OH, यहाँ से RCH2OH बनेगा ये पर्टिकुलर से, और यहाँ से R-OH बनेगा। तो ये याद रखेंगे कि दोनों टाइप के अल्कोहल बनते हैं अलग अलग, उसके हिसाब से आप यूज कर सकते हैं जब आपको कन्वर्जन में लगेगा, ठीक। और ये था आपका कार्बोनिल ग्रुप, जिसमें आपका एल्डिहाइड आया, कीटोन आया, कार्बोक्सिलिक एसिड और एस्टर। अच्छा एक बात और बहुत अच्छी बात बता रहा हूँ कि अगर जब भी अल्कोहल बनाना हो रिडक्शन से किसी भी carbonyl group that is aldehyde या कीटोन से या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड या एस्टर से जब भी बनता है, तो इन रिएक्शंस को एज ए कॉम्बिनेशन में हम क्या कहते हैं, बोइवॉल्ट ब्लांक रिडक्शन। ये याद कर लेंगे। ये जब ऐसा चार किसी भी इसके रिडक्शन होता है तो वैसे तो ये ज़्यादा नेमिंग में पूछा नहीं जाता, बट फिर भी मैं एक इन्फॉर्मेशन के लिए बता देता हूँ, बोइवॉल्ट ब्लांक रिडक्शन कहा जाता है, ठीक। नेक्स्ट आता है लास्ट आपका प्रिपरेशन में, मैंने बताया था कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से भी प्रिपरेशन होता है, बट इसमें मैं वो बता नहीं रहा हूँ, वो उसके लिए एक अलग से ग्रिग्नार्ड का वीडियो बना दूंगा। नेक्स्ट में आपके पास क्या आ जाता है, अमीन के साथ, अमीन के साथ जब रिएक्शन होता है नाइट्रस एसिड। अच्छा एक बात याद रखेंगे, HNO2 रहेगा तो क्या कहेंगे हम उसको, नाइट्रस एसिड, और HNO3 रहेगा आपके पास तो क्या कहते हैं, नाइट्रिक एसिड, ठीक। तो HNO2 के साथ RCH2NH2, HNO2 के साथ जब रिएक्शन होता है तो यहाँ पे आपके पास प्रोडक्ट क्या आता है, RCH2OH plus N2 plus H2O, ठीक है क्या। तो ये है यार पूरा प्रिपरेशन जिसमें हमने देखा कि जो अल्कोहल है वो किन किन चीजों से प्रिपेयर हो जाता है। वो यहाँ आपके पास एल्केन से प्रिपेयर हो जाएगा, हाइड्रोकार्बन से प्रिपेयर हो जाएगा। इसमें हाइड्रोकार्बन में एल्कीन से होगा दो तरीके से, एक में हम जिसे हाइड्रेशन कहेंगे H2SO4, concentrated H2SO4 लगाएंगे, दूसरा हम क्या कहेंगे हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, जिसमें हम क्या करेंगे कि बोरेन को लेंगे, ठीक। नेक्स्ट आएगा बोवाल्ट ब्लांक रिडक्शन, इसमें बेसिकली हम aldehyde ketone carboxylic acid ester का रिडक्शन करके अल्कोहल का प्रिपरेशन करते हैं। लास्ट आता है आपका अमीन, जिसमें हम नाइट्रस एसिड का एडिशन करके ये बाय प्रोडक्ट्स बनता है, ठीक है। यहां तक तो हो गया प्रिपरेशन। अब चलो केमिकल रिएक्शन को भी ऐसे याद करने की कोशिश करते हैं। कहीं पे भी आपको डाउट रहेगा यार बिल्कुल आप कमेंट करना, या अपना भी कोई डाउट रहेगा नीचे कमेंट में लिखना, मैं कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी वीडियो बना दूंगा, ठीक। तो चलो केमिकल रिएक्शंस पढ़ते हैं। तो केमिकल रिएक्शन की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले दो चीजें आती हैं, जो आपका C और OH है, यानी कि अल्कोहल की बात कर रहे हैं, यानी कि OH की बात कर रहे हैं। तो सबसे केमिकल पहले रिएक्शन में पहले जो H जहां पे बॉन्ड ब्रेक होगा O और H का, और फिर पढ़ेंगे जहां पे O और H दोनों ब्रेक होगा। पहले यहाँ पे जहां H break होगा और दूसरे पॉइंट पे जहां C और OH अलग अलग ब्रेक होगा। तो सबसे पहले बात करेंगे कि OH बॉन्ड में जब H break होता है तब क्या आता है, ठीक। तो अब क्या है, सबसे पहले जो आप देख रहे हो यहाँ पे बना हुआ है एस्टर। बेसिकली हमने क्या किया, यहाँ पे ROH plus RC double bond O single bond O H, यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल का जब हम रिएक्शन कराते हैं in the presence of concentrated H2SO4, यानी कि H2SO4 जब कंसंट्रेटेड में लगा होता है तो यहाँ पे क्या होगा, ये वाला H और ये OH एक साथ कंबाइन होके क्या बना देते हैं, RC double bond O single bond O R dash, यानी कि ये क्या बन गया एस्टर। प्लस आपके पास HO और OH का कंबाइन होके क्या दिया आपको इन्होंने, वाटर प्रेजेंट किया, ठीक। तो अल्कोहल जब भी कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा in the presence of concentrated H2SO4 तो क्या देगा आपको, एस्टर देगा in the presence of water, ठीक। अब एक बात और, जब ये एस्टर बनता है तो जब एक स्लो और रिवर्सिबल रिएक्शन में एस्टर बनता है तो उस प्रोसेस को एस्टेरिफिकेशन कहते हैं। और जैसे कि मैंने यहाँ पे H2SO4 और कंसंट्रेटेड H2SO4 use किया है, अगर इसकी जगह मैं reagent sorry as a catalyst HCl use करूं तो उसको फिशर स्पीयर एस्टेरिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। क्या उतना नहीं पूछा जाता है बट फिर भी एक उसके लिए मैंने बता दिया।
पहला वाला मेरे हिसाब से आपको समझ में आया। यहाँ पे हमने क्या किया, कार्बोक्सिलिक एसिड का अल्कोहल के साथ रिएक्शन कराया तो वो आपको क्या दिया और उसने एस्टर। ठीक, अब अपने यहाँ नेक्स्ट में दिखाओ, यहाँ भी आपको एस्टर मिल रहा है with the presence of HCl। तो यहाँ पे क्या करना है आपको असाइल क्लोराइड लेना है, that is R C double bond O Cl plus ROH। तो क्या होगा ये और तो ये वाला पार्ट कैसे ऐसे बताता हूँ आपको, HOR dash, तो ये और ये कंबाइन हो जाएंगे, HCl बनाएंगे, और जो बचा हुआ पार्ट है आपको यहाँ पे अगेन एस्टर बनाएगा। ठीक है, क्या RCOCl alcohol के साथ कंबाइन हुआ तो RC double bond O single bond O R dash, that is what ester दिया आपको। कोई डाउट यहां तक समझ में आ रहा है? नेक्स्ट बढ़ते हैं। ठीक, यहाँ पे हमने क्या ऐड किया, मैं यहाँ एक काम करता हूँ मेंशन कर देता हूँ तो बेस्ट रहेगा। यहाँ पे हमने क्या ऐड किया, कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक प्लस किया है कार्बोक्सिलिक एसिड को, और एक काम करता हूँ मैं सारे रिएजेंट्स ना ब्रैकेट में लिख देता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। H2SO4 concentrated लिया है। ठीक है, यहाँ पे क्या असाइल क्लोराइड लिया हमने, ठीक, और यहाँ पे आपको HCl मिल गया। नेक्स्ट आपको दिख रहा है अल्कोहल से, अब देखो एस्टर से आप प्रिपेयर भी कर सकते हो और अल्कोहल का केमिकल रिएक्शन से भी आपको एस्टर मिलता है। सेम आपको हैलोजन के साथ है, हैलोजन से आप अल्कोहल प्रिपेयर भी कर सकते हो और आपको मिलता भी है। RBr, RCl, RI। अच्छा यार ये मैंने पिछले पार्ट में बताया हुआ है तो आपको आसानी से पता होगा कि हम अल्कोहल से कोई भी हेलो एल्केन कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहला मैं चारों बता देता हूँ, अलग अलग क्या एक साथ पहले बता देता हूँ। जैसे अगर मुझे RCl चाहिए तो मैं क्या करता हूँ, ROH लूंगा प्लस उसमें HCl लूंगा in the presence of anhydrous ZnCl2, तो ये आपको क्या देगा RCl plus H2O। ठीक है, क्या ROH plus HCl in the presence of क्या एनहाइड्रस ZnCl2, यहां मैं लिख देता हूं एनहाइड्रस ZnCl2। बताया था 1 डिग्री 2 डिग्री दोनों में एनहाइड्रस ZnCl2, 3 degree में क्या होगा, रूम टेम्परेचर पे डायरेक्टली रिएक्ट करेगा, आपको कोई भी कैटलिस्ट यूज करने की जरूरत नहीं है। RBr के केस में भी आप वही कर सकते हो, या फिर अगर आपको नहीं करना तो बताया था मार्कोनिकॉफ और anti Markovnikov, HBr in the presence of what, R नहीं चला रहा है sorry, ROH plus HBr in the presence of pyridine, अगर आप सॉरी परऑक्साइड अगर आपको इस साइड लगाना हो और एंटी अगर परऑक्साइड यूज नहीं करोगे तो उस साइड लग जाएगा। मार्कोनिकॉफ एंटी मार्कोनिकॉफ पहले बता चुका हूं। ठीक है, तो यहाँ बेसिकली हम क्या ऐड कर देंगे, HBr add कर देंगे, परऑक्साइड लेना हो तो, नहीं तो अगर डायरेक्ट RBr बनाना है तो उसके लिए जरूरत नहीं है। ठीक, अच्छा, RCl दो तरीके से और बन सकता है, कैसे? ROH plus SOCl2 in the presence of pyridine से भी RCl बनता है, ठीक। मतलब इसमें बहुत सारे प्रिपरेशन है, और ROH plus PCl5 से भी बनता है RCl। तो ये सारे मतलब पहले बता चुके हैं, बस रीजन्स डिफरेंट करना है तो बहुत डिफरेंट तरीके से बनाया जा सकता है, ठीक है। RI के केस में डायरेक्टली आप रिफ्लक्स कर दोगे तो H2O के साथ आपको RI मिल जाएगा, ठीक। यार ये तो बहुत ही सिंपल था। नेक्स्ट करते हैं RNH2, अमीन अगर बनाना हो तो हम क्या यूज करेंगे, ROH लेते हैं प्लस NH3, ठीक है। क्या NH3 लिया मैंने plus NH3 in the presence of 633 kelvin के टेम्परेचर पे, 633 के केल्विन के टेम्परेचर पे और Al2O3 इसके प्रेजेंस में अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो हमको RNH2 यहाँ पे एक हाइड्रोजन इसके साथ कंबाइन होके वाटर बना, वाटर मॉलिक्यूल और RNH2 हमें यहाँ पे मिल जाता है। समझ में आ रहा है क्या? NH2 बना, अमीन बना, NH2 बनाना है तो क्या करेंगे, NH3 add करेंगे Al2O3 in the presence of 633 kelvin temperature पे, तो आपको RNH2 plus H2O मिल जाता है, ठीक। यहां तक तो चीज समझ में आ गई। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे अब आपको क्या है, हाइड्रोकार्बन। देखो जो जो प्रिपरेशन में यूज हुआ है वही आपको केमिकल रिएक्शन में प्रोडक्ट में भी मिल जाएगा, तो ये अल्कोहल के केस में अच्छा है, याद करते हुए चलेंगे। नेक्स्ट हम बनाते हैं हाइड्रोकार्बन या एल्कीन। तो यहाँ पे हम क्या लेंगे यार, RCH2OH लेते हैं, इसको हम in the presence of concentrated H2SO4 के साथ रिएक्ट कराते हैं। यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ concentrated H2SO4 in the presence of 433 या 443 केल्विन टेम्परेचर। तो 433 या 443 केल्विन टेम्परेचर के साथ जब रिएक्ट कराते हो तो ये आपको देता है RCH2 double bond CH double bond CH2। बहुत अच्छा रिएक्शन है। यहाँ पे आपको क्या मिल जाता है, एल्कीन। कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ रिएक्ट कराएंगे 433 या 443 केल्विन टेम्परेचर, क्या 433 या 443 केल्विन टेम्परेचर के साथ, ठीक। अब नेक्स्ट जो है आपके पास है ईथर। ईथर के केस में क्या रहेगा, ये वाला देखना यार, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वो है। इसमें हम क्या लिया, हमने RCH2OH लिया, ठीक है, in the presence of Al2O3, ठीक। यहाँ पे अगर हम 513 या 533 केल्विन टेम्परेचर रखते हैं, हाँ 533 केल्विन टेम्परेचर रखते हैं, तो ये आपको दे देगा, यहाँ पे दो लोगे आप तो ये दे देगा ROR या ROH की मैं बात करूं, अगर मैं डायरेक्ट ROH ले लेता हूं यहाँ पे तो ये 2ROH लिया तो ROR या अगर सेम लिया, अगर डिफरेंट लिया तो ROR dash यानी कि ईथर बना देगा। अगर यहां पे मैं इस टेम्परेचर को 513 33 ना रख के 633 केल्विन टेम्परेचर रखता हूं तो झट से आपको फिर से क्या मिल जाएगा, यहाँ पे RCH double bond CH2। बात को समझना, यहाँ पे अगर मैं Al2O3 लेता हूं In the presence of 513 या 533 केल्विन। अगर 500 करीब टेम्परेचर है तो आपको ईथर मिलेगा, अगर 633 केल्विन टेम्परेचर कर देते हो तो आपको क्या मिल जाता है, हाइड्रोकार्बन या एल्कीन मिलता है, ठीक। अब नेक्स्ट है जो आपका, नेक्स्ट तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसमें बहुत सारे रिएजेंट्स हैं, मैं वो सब बताता हूँ। नेक्स्ट मजेदार है, अल्कोहल से अगर आपको देखो बात समझना, आपको एल्डिहाइड, कार्बोक्सिलिक एसिड, एस्टर या कीटोन से जब अल्कोहल बनाना था तो आपने क्या किया, रिडक्शन। अब अल्कोहल से मान लो एल्डिहाइड, कार्बोक्सिलिक एसिड या कीटोन बनाना हो तो आप क्या करोगे, ऑक्सीडेशन। तो ऑक्सीडेशन समझने से पहले ही देख लेते हैं क्या करना होता है। तो सबसे पहले आप ये बात समझो, अगर हम 1 डिग्री अल्कोहल का, that is suppose RCH2OH, अगर 1 डिग्री अल्कोहल का मैं यहां पे ऑक्सीडेशन करता हूं, ये दिख रहा है क्या, RCH2OH लिखा है मैंने, अगर ऑक्सीडेशन करता हूं तो ये आपको दे देता है RCHO, that is what aldehyde मिलता है। एल्डिहाइड का फर्दर ऑक्सीडेशन करने पे हमको यहां पे मिल जाता है कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक। 1 डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराने से एल्डिहाइड, then oxidation कराने से आपको क्या मिलता है, कार्बोक्सिलिक एसिड। अब अगर मैं यहां पे इस 1 डिग्री को कन्वर्ट करके 2 डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट कर देता हूं, यानी कि मैं 2 डिग्री अल्कोहल लेता हूं यहां पे, तो यहां पे जैसे ही मैं यहां पे 2 डिग्री लूंगा तो ये मुझे क्या दे देगा, 2 डिग्री अल्कोहल का मैंने ऑक्सीडेशन कराया तो मुझे क्या मिला, कीटोन। अब इसका फर्दर ऑक्सीडेशन कराने पे फिर मेरे को क्या मिल जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड। समझ में आया? 1 डिग्री अल्कोहल का कराएंगे तो एल्डिहाइड, फिर कार्बोक्सिलिक, 2 डिग्री का कराएंगे तो कीटोन एंड then फिर कार्बोक्सिलिक, ठीक। अच्छा, अब ऑक्सीडेशन कराने के लिए वेरियस एजेंट्स हमें पता होने चाहिए, तो वो देख लेते हैं यार। ये आपके प्रैक्टिकल वाले एग्जाम में भी पूछता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ थोड़ा इसको डिटेल में। तो सबसे पहला आएगा आपका यहाँ पे कॉलिन्स रिएजेंट, ठीक है। क्या कॉलिन्स रिएजेंट, ये क्या होता है, ये होता है CrO3.2C5H5N। What it is, Collins reagent, या इसको हम बोलते हैं क्रोमियम ट्राइऑक्साइड पायरिडीन, ठीक। नेक्स्ट आता है आपका कोरेस रिएजेंट, कोरेज रिएजेंट बोलते हैं, या इसी को पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट या पीसीसी, कोरेज रिएजेंट, पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट या पीसीसी बोलते हैं। तो इसका क्या होता है, CrO3.C5H5N HCl dot HCl, ठीक। नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पे पायरिडीनियम डाइक्रोमेट, ये होता है आपके पास C5H5N whole twice 2+। यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं, यहाँ पे लिख देता हूँ PDC, ये होता है C5H5N2 2 plus Cr2O7 2-। एक और रिएजेंट का in anhydrous medium that is CH2Cl2 का यूज कर लेते हैं यहाँ पे। एनहाइड्रस मीडियम यानी कि वाटर सारा एब्जॉर्ब कर लेगा। नेक्स्ट जो आपका रहेगा वो लिख सकते हो K2Cr2O7 acidic medium में, कोई भी एसिड ले लेना साथ में, तो उसका जैसे कि H2SO4 HCl वगैरह लेके इसका भी आप ऑक्सीडेशन करा सकते हो। यहां तक कोई डाउट है क्या? तो यहां से आपके ये सारे प्रोडक्ट बन सकते हैं। नेक्स्ट आप देख रहे होंगे एल्कीन। एल्कीन जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि एल्कीन भी प्रिपेयर हो रहा है, तो एल्कीन प्रिपेयर करने के लिए क्या करना होता है, या एक आपको और अच्छा रिएक्शन बताता हूं। अगर आपने यहाँ पे RCH2OH लिया और इसका reaction copper in the presence of 573 kelvin में कराया तो ये आपको दे देगा RCHO, यानी कि अल्कोहल का यहाँ पे ऑक्सीडेशन करता है कौन, copper in the presence of 573 kelvin, तो आपको RCHO मिल गया। अब अगर मैं इसकी जगह क्या ले लूं, R dash, यानी कि क्या 2 डिग्री ले लूं, पहले 1 डिग्री लिया तो यहाँ पे ये R dash हो जाएगा और ये कन्वर्ट हो जाएगा डबल बॉन्ड में, यानी कि 2 डिग्री लूंगा तो कीटोन। अब अगर मैं टर्शरी ले लेता हूं तो ये क्या करता है, ये बना देता है वही कॉपर 573 में, याद रखना। तो ये R C R double bond R dash, यानी कि क्या बन गया एल्कीन, जो आपका वहां पे प्रोडक्ट है। ठीक है क्या? यहाँ पे ऑक्सीडेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जगह आपके काम आएगा, इसलिए मैंने विस्तार में आपको रिएजेंट्स भी सारे बता दिए। यहाँ तक I hope समझ में आया होगा। ये यार एक पेज में मैंने कोशिश की कि सारे रिएक्शन कराएं, कुछ हो सकता है छूट गए हो, वो मैं क्वेश्चंस में जरूर कराऊंगा। तो ये आप नोट डाउन कर लीजिए और कहीं पे भी डाउट है तो नीचे कमेंट करना, मैं ट्राई करूंगा कि आपको समझा सकूं। और इसके बाद चलो अब हम क्वेश्चंस करते हैं ताकि समझते हैं कि ये चीजें हम इंप्लीमेंट कर पा रहे हैं कि नहीं। ठीक है, तो यार सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं जिसमें हमें क्या करना है, प्रोपीन से प्रोपेन टू ऑल में कन्वर्ट करना है। अच्छा, ये सारे NCERT के क्वेश्चंस ले रहा हूं ताकि क्लियर हो, समझ में आ जाए। तो सबसे पहले जब भी कन्वर्जन करना हो, मैंने पहले भी कहा और आज भी बोलूंगा कि सबसे पहले जिस चीज को कन्वर्ट करना है और जिसमें करना है, दोनों को आप पहले ड्रॉ कर लीजिए, उसके बाद कन्वर्जन समझना, ताकि वो आसान होता है। तो सबसे पहले मैं प्रोपीन लिख लेता हूं, यह है CH3 CH double bond CH2, यहां तक कोई डाउट नहीं है। नेक्स्ट आपका प्रोपेन टू ऑल, सही है क्या? प्रोपेन ऐसा बनेगा COH H CH3, perfect है। तो बेसिकली आप समझो कि मुझे अल्कोहल में कन्वर्ट करना है, डबल बॉन्ड को तोड़ के और बीच में लगाना है। बीच में यानी कि जहां पे ज्यादा कम H होगा वहां पे OH ग्रुप आके जुड़ेगा, यानी कौन सा एडिशन हो गया, ये हो गया मार्कोनिक ऑफ एडिशन। और अगर ऐसा करना है एल्कीन से तो क्या लगाते हैं, कंसंट्रेटेड H2SO4, ठीक।
कंसंट्रेटेड H2SO4 लगाएंगे, मार्कोनिकॉफ एडिशन होगा, OH अंदर लग जाएगा। बट अगर आपको बाहर लगाना होता तो कौन सा करते हैं, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, जिसमें एंटी मार्क लगता है। बोलते जा रहा हूं ताकि याद होते जाए। इसमें क्या करेंगे अपन, कंसंट्रेटेड H2SO4, या उसको मैं थोड़ा एक्सपैंड करके लिखूं तो वो बन जाएगा HOSO2OH, ठीक। तो यहां से ये ब्रेक होगा H से, क्योंकि मार्कोनिकॉफ एडिशन है तो बीच में यानी कि जहां कम H है वहां पे आ जाएगा OSO2OH, और जहां पे ज्यादा हाइड्रोजन है वहां पे आपका हाइड्रोजन जाके अटैच हो जाएगा। फिर तो सिंपली क्या करना है, वाटर, बॉइलिंग वाटर डालना है, तो ये क्या हो जाएगा OSO2OH, यहाँ पे OH आ जाएगा और बाकी फिर आपका H2SO4 बाहर आ जाएगा। ठीक है क्या, देखो डायरेक्ट आंसर है, जहां चार्ट से मतलब कुछ अलग नहीं है, सेम का सेम मैंने क्या कर दिया वहां से कॉपी कर दिया जो आपको अभी बताया था। ठीक, कोई डाउट है क्या? तो चलो यार नेक्स्ट करते हैं। तो प्रोपीन से प्रोपेन टू ऑल समझ में आया। नेक्स्ट है आपका क्या, प्रोपेन 1 ऑल से प्रोपेनोइक एसिड। क्या है भाई, प्रोपेन 1 ऑल CH3 CH2 CH2OH। ठीक, यहां से आपको किसमें कन्वर्ट करना है, CH3, यहां पे दिख रहा है ना, हाँ, CH3 CH2 COOH। ठीक, अब समझो अल्कोहल को किसमें कन्वर्ट करना है, कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो यानी कि क्या है ये, ऑक्सीडेशन प्रोसेस। तो कुछ नहीं करना है, अल्कोहल को सबसे पहले एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर लो, कोई भी ऑक्सीडेशन एजेंट लगा के, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लगा के, then आप उसको किसमें कर लो, कार्बोक्सिलिक एसिड में। Simple as that. तो यहाँ पे सबसे और भी बहुत सारे तरीके हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे क्या करूंगा, कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लेते हैं, जैसे मैं लिया अल्कलाइन KMnO4 लिया, ठीक है, आप KMnO4 आपको बहुत सारे बताए हैं, K2Cr2O7H2 acidic medium में, PDC, PCC, Collins reagent, जो लगाने लगा के आप बना सकते हो। तो ये बन जाता है CH3 CH2 C double bond O minus K plus। ठीक, यहां तक आया। अच्छा, मैकेनिज्म मैं नहीं बता रहा हूं क्योंकि डायरेक्टली मतलब अभी हम कन्वर्जन्स कर रहे हैं, मैकेनिज्म के लिए एक अलग वीडियो में बना दूंगा सबके। तो CH3 CH2 COO minus K plus, ठीक। अब इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे H लगाना है, तो क्या करोगे, एसिडिक वाटर या H3O plus या H plus H2O लेके वहां पे COH आ जाएगा। एकदम सिंपल है यार, चार्ट में से सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं डायरेक्ट, कुछ बाहर से नहीं दिख रहा है। और क्वेश्चंस करते हैं, बट आप ये समझ के चलो कि चार्ट से मेजरली कन्वर्जन्स आपके बन जाएंगे, तो याद करते हुए चलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं क्या दिया है, 2 propanol to 1 bromopropane. 2 propanol यानी कि क्या हो गया, CH3 CHOH CH3, ठीक है क्या। नेक्स्ट हमें प्रोडक्ट क्या बनाना है, यहाँ पे, यहाँ हमें बनाना है 1 ब्रोमोप्रोपेन, तो ये आ गया CH3 CH2 CH2 Br, ठीक है क्या, परफेक्ट। अब देखो यहाँ पे OH है, मुझे यहाँ से OH हटाना है और यहाँ पे मेरे को क्या करना है, देखो Br चाहिए, ठीक है। जब भी यहां से अगर मैं OH हटाऊं और यहां पे अगर मैं वो लगा दूं क्या, डबल बॉन्ड, तो फिर HBr लगा के एंटी मार्कोनिक्स ऑफ से डबल बॉन्ड तोड़ के मैं यहाँ Br लगा सकता हूँ। ये हमने प्रिपरेशन में भी पहले पढ़ा हुआ है, ठीक। तो क्या करेंगे, अगर मुझे यहाँ पे डबल बॉन्ड चाहिए OH हटा के, तो मैं क्या लगाता हूँ, concentrated H2SO4 in the presence of what, 433 to 443 Kelvin, अभी बताया था। तो CH3 CH double bond CH2, ठीक, ये हो गया। अब क्या करना है, अब तो सिंपल है यार, HBr लूंगा, HBr और परऑक्साइड के साथ, क्यों परऑक्साइड, तो क्या हो जाएगा, एंटी मार्कोनिकॉफ हो जाएगा। एंटी मार्कोनिकॉफ में क्या होता है, H वहां लगता है जहां पे कम हाइड्रोजन हो, यानी कि यहां पे, और Br वहां लगता है जहां पे ज्यादा हाइड्रोजन हो, तो यहां पे Br लग जाता है, ठीक। तो यहां बाहर लग गया, तो ये आ गया आपका आंसर क्या, ब्रोमोप्रोपेन। अगर मुझे बीच में Br लगाना होता तो मैं क्या करता, मार्कोनिकॉफ एडिशन करता, जिसमें क्या करता, बस मैं HBr लेता, ठीक। समझ में आया क्या, तो ये था। चलो फिर नेक्स्ट देखते हैं। I hope बस वही है यार, चार्ट थोड़ा याद करते चलना, आते जाएगा। प्रोपेनोन, तो ये हो गया CH3 C double bond O CH3, सही है क्या, परफेक्ट। प्रोपीन में कन्वर्ट करना है यार, CH3 CH2 double bond CH2, ठीक। अब बात समझो कि मुझे पहले प्रोपेनॉन दिया है, अगर मैं इसको अल्कोहल में कन्वर्ट कर लूं तो कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ मैं इसको एल्कीन में कन्वर्ट कर सकता हूं। तो आप समझो कीटोन को मुझे अल्कोहल में कन्वर्ट करना है, कीटोन को अल्कोहल में करना है, यानी कि क्या, रिडक्शन। तो रिडक्शन करते हैं। रिडक्शन के लिए आपको बहुत सारे बताया था, LiAlH4, NaBH4, B2H6 ether, तो कुछ भी लगा लो। जैसे मैंने यहाँ पे लगाया LiAlH4, तो इसने मुझे दिया CH3 CH2 OH CHOH और CH3, ठीक। अब नेक्स्ट क्या करना है, अब भी जस्ट हमने किया, क्या करेंगे, कंसंट्रेटेड H2SO4 लेंगे 433 या 443 केल्विन पे, ये आ जाएगा आपका क्या, एल्कीन। तो यार वो अगर चार्ट आप याद कर लोगे ना तो ये बहुत आसान हो जाएगा, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है, एकदम इजी है। तो यार ये वीडियो यहीं तक था। I hope आप लोग को समझ में आया हो, कन्वर्जन्स में आपको हेल्प हुई हो, प्लस आपको अल्कोहल का जस्ट याद हो गया हो, ठीक है। मैं और भी ऐसे वीडियोस जैसे कि हेलो अरीन्स और फिनॉल्स का बना रहा हूँ, कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी लेके आऊँ, ठीक। अगर आपको और कोई डाउट आ रहा है इसमें यार किसी और भी चीज़ में तो नीचे कमेंट कर देना, मैं ट्राई करूंगा आपको और अच्छे से समझाने के लिए, ठीक। तो यार अगर आपको ये वीडियो यहाँ तक समझ में आया और अच्छा लगा हो तो लाइक करना, और अगर आप नए होंगे तो सब्सक्राइब करके यार बेल आइकन हिट कर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।